हलो स्टूडेंट्स विल्कम बैक टू मैं चैनल दीने सरी स्टूडियो में उन स्टूडेंट्स के लिए बात करेंगे जुन्हें ने 6 जैनुरी से 9 जैनुरी के बीच में जेई मिन्स की ऑनलाइन एक्जाम दी थी आज 13 जैनुरी को उनका जो है रेस्पॉंस शीट और किया था वो वेबसाइट पर अवलेबल हो गया जैसे कि आप जानते हैं कि हर एक स्टूडेंट्स के लिए अलग-अलग क्वेश्चन पेपर आया था और जो रेस्पॉंस उन्होंने रेकॉर्ड किये थे वो हर एक स्टूडेंट्स के लिए सेम नहीं थे तो सबसे पहले और आप अगर चाहते कि आपका जो खुद का क्वेश्चन पेपर और आपने जो रेस्पॉंस दिया था याने आपने जो एंसर दिया था उसकी एक पीडिया फाइल जो है जन्रेट हुई है अगर आपको डाउनलोड करना चाते हैं तो आपको यह वेबसाइट पर जाना यह यह वेबसाइट आपको देख रही है जेएमें डॉट यह दोट एनएट यह दोट इस पर जाएए और उसमें आपके जो लॉगिन आइडिया पासवार्ड उससे लॉगिन कर दिजिए लॉगिन करने के बाद आपका जो पेपर था और उसके साथ ही आपका जो रेस्पॉंस था और उसके साथ ही जो एंसर किया था वो पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा और आप अपने रेस्पॉंस और उस क्वेस्चन के एंसर की को मैच करके खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपको कितने मांक्स आ रहे हैं अभी जो है रिजल डिक्लियर होने के लिए टाइम मैं लेकिन आप ये जो एंसर किया आया है और आपकी जो रेस्पॉंस है आपका जो लाइंसर की में तरिया है वो राइट वसकता है तो आप चैलेंज भी कर सकते हैं जेही मेंस के एंसर की को स्टूडन्स आपको बता दू यह जो एंसर की है और आपका रेस्पॉंस है इसको आपको थर्टीन जैनुवरी से फिफ्टीन जैनुवरी रात के ग्यारा बच के पचास मिनट के पाहले डाउनलोड कर लेना विकॉज यह लिंक जो हटा दी जाएगी जेही मेंन की वेबसाइट से तो आप अपने रेस्पॉंस और क्वेशन पेपर को डाउनलोड करके पीडियाफ के फॉर्मेट में सेव कर लीजिए आपके मोबाइल या तो पीसी में इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आप किसी क्वेशन को चैलेंज करें किसी आपने जो एंसर रेस्पॉंस दिया वो राइट है और जो एंसर की में आया हुआ एंसर है वो रौंग है तो आपको वन थाउजन रूपीस भरने होंगे एक क्वेशन के लिए अगर आप चैलेंज करना चाहते हैं तो अगर आपका जो चैलेंज है वो आगे चलके वेरिफा आपका चैलेंज सही हुआ तो आपका जो वनता हुजे ने आपको वापस मिल जाएगा और आपको मार्स मिलेगा अगर आपका चैलेंज करेक्ट नहीं हुआ यानि जो एंसर की में एंसर आया हुआ है वही एंसर राइट है तो आपके थाउजन रूपीस चले जाएंगे तो ऐसे ही जानकारिया जो जेई मेंस नीट और एमस्टी सीटी से रिलेटेटी चैनल पर आती रहती हैं चैनल पर आप अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको यह सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहें मिलते हैं स्टुडेंट् आई बुरियो में